ब्रोकरेज कंपनी Bernstein ने भारत के पिछले एक दशक के आर्थिक हालात को लेकर एक report जारी की है। Bernstein के इस report में मोदी सरकार द्वारा पिछले लगभग एक दशक में किए गए आर्थिक सुधारों को भारत की तरक्की के लिए काफी महत्वपूर्ण बताया गया है। इस report में GST और डिजिटलीकरण जैसे बड़े सुधारों को देश के आर्थिक विकास का श्रेय दिया गया है। आइए देखते हैं और क्या कुछ है इस report की खास बातें।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारत आर्थिक तरक्की का एक नया अध्याय रच रहा है। ब्रोकरेज कंपनी Bernstein ने अपनी हालिया report में इस बात की एक बार फिर पुष्टि की है। Bernstein ने PM Modi के नेतृत्व का दशक एक लंबी छलांग नाम से ये report जारी की है। इस report में नरेंद्र मोदी सरकार के कार्यकाल के दौरान किए गए ऐतिहासिक आर्थिक सुधारों को भारत की तरक्की का सूत्रधार बताया गया है। report में दावा किया गया है कि GST जैसे बड़े आर्थिक सुधार और बुनियादी ढांचा क्षेत्र पर जबरदस्त खर्च से भारत आज दुनिया की पांचवीं बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया है। report में बताया गया है कि पिछले एक दशक में हुई प्रगति के लिए डिजिटलीकरण और बेहतर नीतिगत माहौल ने बड़ी भूमिका निभाई है। इसके अलावा इस दौरान अर्थव्यवस्था को संगठित कर विनिर्माण के लिए निवेश को आकर्षित करने की दिशा में भी काफी काम हुआ है। साथ ही इस report में सरकार की तरफ से महंगाई पर लगाम लगाने और वित्तीय समावेशन की दिशा में काम करने की भी बात की गई है। report के मुताबिक इन्हीं सुधारों के चलते भारत 2014 के 10वें स्थान से उछलकर आज पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था बन पाया है। report में कहा गया है कि भाग्य रातों रात चमकता है, कुछ के लिए यह किस्मत से होता है और ज्यादातर के लिए वर्षों के प्रयास से। भारत कुछ इसी तरह की कहानी है। Bernstein की इस report में बताया गया है कि मोदी सरकार को विरासत में एक कमजोर अर्थव्यवस्था मिली थी और कई संस्थान भी संकट में थे, लेकिन सरकार ने आर्थिक सुधारों की दिशा में बेहतरीन काम करते हुए इन सब मुश्किलों को पीछे छोड़ दिया। महत्वपूर्ण आर्थिक सुधार और तकनीक के जरिए कुशल कार्य प्रणाली की मदद से भारत अपनी विकास यात्रा को तेजी से आगे बढ़ा रहा है। जल्द ही भारत विश्व की तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा और अमृतकाल के दौरान एक विकसित भारत के सपने को पूरा करने की दिशा में अपनी यात्रा जारी रखेगा। Bureau report, DD News.